तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले निफ्टी बैंकनिफ्टी कल 16 मार्च यानी कि बृहस्पतिवार को वीकली एक्सपायरी स्पेशल वीडियो। दोस्तों किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं मार्केट, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, टारगेट इंटरेस्ट स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि निफ्टी बैंकनिफ्टी का क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। वीडियो को दोस्तों एंड तक देखना ताकि काफी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। हिट the like button दोस्तों, कमेंट करके जरूर बताएं। ये जो सेलिंग एरिया आप सबके सामने मैंने कल मार्क किया था और क्लियरली बोला था कि भाई अगर मार्केट इसके आसपास ओपन होती है या फिर सेलिंग एरिया में ओपन होती है तो मार्केट डाउन साइड आ सकती है इसको टच करके, क्योंकि दोस्तों ये है ही एफ I D H बड़े बड़े इंस्टीट्यूशनल की स्ट्रेटजी। इसको सीखने में बाइंग और सेलिंग एरिया कैसे काम करता है आप कमेंट करके जरूर बताएं। हर वीडियो में मैं आपको बताता हूं, बने बनाए बाइंग सेलिंग एरिया मार्क करके आपको दिखाता हूं। ये दोस्तों इसको ऐसे ही इतनी भयंकर स्ट्रेटजी नहीं बोलते, इसको ऐसे ही सीखने में कोर्स में एक एक डेढ़ डेढ़ महीना नहीं लगता है। भयंकर स्ट्रेटजी है भाई। और जिस जिसने इंजॉय किया प्रॉफिट को कमेंट करके जरूर बताएं। दूसरी बात, जिसने दोस्तों नोटिस वाली स्ट्रेटजी को फॉलो किया होगा इससे अच्छा पिक्चर क्लियर पैटर्न नहीं मिलेगा आपको कहीं भी। देखिए मार्क किया पहली कैंडल को, पंद्रह मिनट की कैंडल को, ब्रेकडाउन आया, प्रॉपर रीटेस्ट हुआ, बिल्कुल पिन पॉइंट पे रीटेस्ट होकर और देखिए कितना बड़ा टारगेट मिला। इसलिए बोलता हूं दोस्तों नोटिस वाली स्ट्रेटेजी की वीडियो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट इस चैनल पर मिल जाएगी, आई बटन में लिंक डाल दूंगा। इतने बड़े बड़े टारगेट देती है भाई, कोई आपको ना वो पेड कोर्स में नहीं सिखाएगा। हाँ, बहुत सारे यूट्यूबर ने हमारी उस स्ट्रेटेजी की कॉपी पेस्ट करके वीडियो डाल रखी है, लेकिन इतने एक्सेप्शन के साथ, जितने एक्सेप्शन के साथ मैंने आपको वो स्ट्रेटेजी सिखा रखी है, कब पास होगी कब फेल होगी, कितने बड़े टारगेट प्लान करो, सब कुछ उस वीडियो में बता रखा फ्री ऑफ कॉस्ट। भयंकर स्ट्रेटेजी है भाई, आप हिस्ट्री में लगा के देख लेना, 90% के आसपास एक्यूरेसी है। तो उस वीडियो को जरूर देखें और एक या दो स्ट्रेटेजी पे महारत हासिल कर ले। मेरा मकसद आप लोगों को दोस्तों सिखाना है ताकि आप इन लोगों के पेड को, जो ये पेड ग्रुप है ना, जो कॉल टिप्स के, इन लोगों के झांसे में ना आए और खुद के दम पर आप ट्रेड कर सकें। इसलिए दोस्तों इतने लोगों का प्यार मिलता है मुझे। चलो आपके लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कल हमने डिस्कस किया था या तो ये ट्रेंड लाइन मार्क कर लो या फिर हमारे सेलिंग एरिया में आती है तो हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे। हमने किया भी, मैंने पेपर ट्रेड करने के लिए आपको स्टडी भी दिया था बैंक निफ्टी का। उसमें दोस्तों हमको आपको पता है 180 से भाई 750 का हाई था, कितने गुना फंड हो गया। हालांकि हम 200 पॉइंट पे प्रॉफिट बुक करके मैं तो निकल गया था भाई, क्योंकि मैंने इस मूव को भी कैप्चर किया था, इस कॉल वाले को गैप फिल जो हुआ था, क्योंकि मैंने आपको यहाँ पे हल्का सा बाइंग एरिया भी बताया था जब गैप फिल हुआ था। लेकिन दोस्तों जिसने रुका होगा, हालांकि कोई रुका नहीं हो, लेकिन हमारी स्ट्रेटजी देखिए भाई कितना बड़ा टारगेट दिया है और हम आने वाले समय में कभी ना कभी इसको कैप्चर भी करेंगे पूरे मूव को, ठीक है। लेकिन हमें खुशी किस बात की कि हमारा टारगेट अचीव हुआ, बल्कि टारगेट से भी ऊपर चले गए। चलिए कल का डिस्कशन कर लेते हैं दोस्तों, मार्केट कैसे मोमेंटम कर सकता है। सिंपल रखते हैं, ज्यादा हार्ड नहीं रखेंगे एनालिसिस को। देखिए क्लोजिंग आई है बैंक निफ्टी की उनतालीस हजार इक्यावन के आसपास, साइकोलॉजिकल लेवल है, ठीक है। अगर दोस्तों बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, ध्यान से सुनिएगा, ग्लोबल मार्केट भयंकर सेलिंग प्रेशर में है भाई, और इससे लग रहा है कि मार्केट कल भी जाएगी डाउन साइड, लेकिन कुछ भी हो सकता है भाई कल तक, तो सुबह तक देखते हैं कैसा डाटा चेंज होता है। तो अगर फ्लैट ओपन होती है, मान लीजिए उनतालीस हजार के आसपास ओपन होती है, और जब तक दोस्तों उनतालीस हजार दो सौ के ऊपर नहीं निकल जाती, मान लीजिए फ्लैट ओपन हुई, हल्की फुल्की गैप ओपन हुई, उनतालीस हजार दो सौ के ऊपर निकली, हल्का सा प्राइस एक्शन बनाती है, पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा, वन is to हमारा टारगेट हो जाएगा, हम कॉल साइड प्लानिंग करेंगे। ध्यान से सुनिएगा, कॉल साइड केवल इसी सिचुएशन में जाना है, ठीक है, कॉल साइड केवल इसी सिचुएशन में जाएंगे, अदरवाइज हम कल भी सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन उसके लेवल मैं आपको बता देता हूं हैंडल कैसे करेंगे मार्केट को। जो ये डॉट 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 वाली लाइन है ना दोस्तों, ये रीटेस्ट वाली लाइन भी हो सकती है। कैसे बोल कैसे बोल रहा हूं मैं, मान लीजिए फ्लैट ओपन हुई, इसके ऊपर ना निकले, इस रेंज में जाके मार्केट वापस गिर सकती है, तो ये रीटेस्ट वाली लाइन भी हो सकती है और ये ब्रेकआउट लेवल भी हो सकता है। अगर इसके ऊपर निकल गई, प्राइस एक्शन बन गया तो कॉल साइड, अदरवाइज इसके आसपास गई और यहां पे, क्योंकि देखिए यहीं से प्राइस एक्शन बना है, यहां पे हम एक नेगेटिव कैंडल बनते ही पुट साइड भी प्लानिंग कर सकते हैं। अब दोस्तों पुट साइड हम फ्लैट ओपन होने में कब जाएंगे, देखिए फ्लैट ओपन हो, आज का जो ये लो है ये ब्रेक करते ही हल्का सा प्राइस एक्शन बनते ही पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। नेक्स्ट टारगेट हमारा अड़तीस हजार छह सौ पैंसठ का जो ये लेवल है मार्क कर लीजिए, ये हमारा टारगेट हो जाएगा, हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। एक चीज दोस्तों याद रखना, ये लेवल मार्क कर लीजिए तीनों चारों लाइन, देखिए क्यों बता रहा हूं मैं, देखिए अड़तीस हजार छह सौ पैंसठ से अड़तीस हजार पांच सौ इक्कीस ये जो लेवल है, ये वाला एरिया, ये ट्रैप जोन है भाई, इसके अंदर काम नहीं करेंगे। यहां पे मार्केट स्टॉप लॉस हंटिंग हो सकती है, या तो इसके नीचे निकले या इससे ऊपर निकले, बस ये एक एरिया है जो ट्रैप एरिया, इसके अंदर आपको काम नहीं करना, इसलिए मैंने मार्क करके रखा है। मान लीजिए बड़ा गैप डाउन ओपन हो जाती है, जैसा कि लग भी रहा है बड़ी ग्लोबल मार्केट की वजह से, मान लीजिए इस जोन में गैप डाउन ओपन होती है, इसके ऊपर ओपन होती है, तो वेट करेंगे कब अड़तीस हजार पांच सौ इक्कीस या फिर पांच सौ का लेवल डाउन साइड ब्रेक करे, गैप डाउन ओपन होके, तो हम जाएंगे पुट साइड पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के अड़तीस हजार के टारगेट के लिए। या फिर दोस्तों मार्केट इस जोन में ओपन हो, ओपन होने के बाद एक पॉजिटिव कैंडल बना दे तो नोटिस वाली स्ट्रेटेजी अप्लाई करेंगे। दिन का लो हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, जब हाई ब्रेक करके हल्का सा प्राइस एक्शन बनाएगी तो हम यहां तक के टारगेट के लिए कॉल साइड भी प्लानिंग कर सकते हैं, जिसके चांस थोड़े से कम लग रहे हैं दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के। अगर दोस्तों गैप अप ओपन हो गई तो नेक्स्ट जो सेलिंग एरिया है वो भी हम मार्क कर देते हैं, इसको नीचे सरका के ये वाला जो एरिया है भाई ये सेलिंग एरिया है जो कि उनतालीस हजार छह सौ का है, पाँच सौ का है। अगर बड़ा गैप ओपन होती है, वेट करेंगे इस जोन में जाने का, यहाँ पे कोई नेगेटिव कैंडल बनते ही जैसे आज बनी थी, हम उसका हाई स्टॉप लॉस डालेंगे और यहाँ तक की, यानी कि जहां पे आज क्लोजिंग आई है यहाँ तक के हमारे पुट साइड टारगेट हो जाएंगे। हाँ वो अलग बात है जिसके चांस बहुत कम लग रहे हैं। अगर गैप अप ओपन होती है और सीधी उनतालीस हजार छह सौ के ऊपर निकल के प्राइस एक्शन बनाती तो ही हम कॉल साइड प्लानिंग करेंगे दो सौ तीन सौ पॉइंट के टारगेट के लिए, जिसके चांस ना बरोबर लग रहे हैं। लेकिन कुछ भी डेटा है चेंज होता है तो मैं आपको TELEGRAM पे अपडेट दे दूंगा, ठीक है। चलिए निफ़्टी का देख लेते हैं दोस्तों। निफ़्टी का भी भाई बिल्कुल हमारे एनालिसिस के अनुसार चला। मैंने आपको कल ऑप्शन चेन के अनुसार भी क्लियरली बोला था कि सत्रह हजार दो सौ इंपॉर्टेंट लेवल है भाई, सेलिंग एरिया है, यही ब्रेकआउट लेवल है, यही सेलिंग है। और मैंने आपको सुबह सुबह बताया भी था, एक मिनट रुके मैं आपको दिखा देता हूं। ये रहे सुबह सुबह का व्यू देखिए, दोनों साइड मोमेंटम मिल सकता है। ये भी बोला था बैंक निफ्टी ब्रेकआउट लेवल 17,200, ठीक है। बैंक निफ्टी सेलिंग एरिया 17,200 से 17,302 सेलिंग एरिया थे, 17,200 से ही वापस निकल गई। ये दोस्तों फ्री ऑफ कॉस्ट चैनल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ओरिजिनल चैनल का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो मैं कमेंट में पिन कर दूंगा, आप जाके इस चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। ये हमारी स्टडी थी जो पेपर ट्रेड करने के लिए दी थी, और इसका हाई देखिए भाई साहब, ये देखिए लड़कियां भी कम नहीं है भाई किसी से जो कोर्स कर चुकी हैं। हालांकि कोर्स वहीं करने आए भाई जो पैसे कमा चुका है हमारी स्ट्रेटजी से, जो यूट्यूब पे डाल के, बाकी कोर्स करने ना आए क्योंकि वैसे ही सीट फुल रहती है। बैंक निफ्टी का देखिए एक सौ अस्सी से पाँच सौ साठ तो मैंने अपडेट किया था भाई, साढ़े सात सौ तक आई गई थी, लेकिन बुक इतनी देर तक रुकता कौन है भाई। अब हम बिना बात की हवा खिंडाएं, यहाँ पे हवा बनाने का कोई फायदा नहीं है, ठीक है। ये जो चैनल है दोस्तों, ओरिजिनल चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिलेगा, सौ परसेंट फ्री चैनल है। ओरिजिनल चैनल की पहचान देख लीजिए, हर पोस्ट पर आपको पचास हजार, चालीस हजार ऐसे व्यूज मिलेंगे, यानी कि एक्टिव मेंबर है। फ्रॉड चैनल अगर आप सर्च करोगे तो इस लोगों से, इस नाम से आपको बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिलेंगे, हमसे ज्यादा सब्सक्राइबर हो सकते हैं, लेकिन भाई वो बोट सब्सक्राइबर हैं, फेक सब्सक्राइबर हैं, मशीन से बढ़ाए हुए, उनकी पोस्ट पर व्यूज नहीं मिलेंगे। इसलिए जागरूक बने, मेरे नाम से किसी को पैसे ना दें। ना तो मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूं, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप नंबर है, ना मेरा कोई कॉलिंग नंबर है, ना मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई ईयरली मंथली वीकली प्लान है। कॉल टिप्स के नाम पर एक पैसा ना दे भाई किसी को। इस चैनल पर जाओगे तो आपको आज भी मैंने एक लिंक पोस्ट कर रखा है, यहाँ पे जब आप मैसेज करोगे इस इस नंबर पर, इस इनबॉक्स पे क्लिक करो तो मेरे पास आ जाओगे। कोर्स के रिगार्डिंग आपको यहीं पे जानकारी मिलेगी। पाँच दस दस पंद्रह दिन में कोर्स शुरू होगा, अभी शुरू भी नहीं हो रहा है, ठीक है। या फिर देखिए पिन कर रखा है मैंने इस ग्रुप में मैसेज, केवल यहीं इसी ग्रुप से आप भाई मैसेज करें, मेरे इनबॉक्स में आ जाओगे। ना मेरा कोई व्हाट्सएप नंबर है, ना मेरा कोई टीम मेंबर है। कुछ फ्रॉड लोग नीड टू मोर के आगे एक लगा देते, need to more N I double T लगा देते। प्लीज भाई रिक्वेस्ट है, ऐसे लोगों से बच के रहें। मेरा फोटो देख के या फिर मेरी ये चीजें देख के उनकी प्रोफाइल पे आप ट्रैप में मत जाना। ओरिजिनल चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ही मिलेगा। सीखने के लिए आए, कॉल टिप्स के लिए ग्रुप को बिल्कुल भी ज्वाइन ना करें। जो आपको उधर दिख रही है सब पेपर ट्रेड करने के लिए स्टडी दी है, कोई कॉल टिप्स नहीं है, ठीक है। चलिए, काफी हेल्प मिलेगी भाई, सीखने का भरपूर सीखने को मिलेगा। इतने यूट्यूब पे कोई नहीं सिखाता होगा जितनी डिटेल से मैं आपको सिखाने की कोशिश करता हूं। निफ्टी का देख लेते हैं भाई, निफ्टी वहीं राउंड लेवल पे हम ट्रेड करेंगे। फ्लैट ओपन होती है, मान लीजिए क्लोजिंग आई है सोलह हजार नौ सौ बहत्तर, यानी कि वीक क्लोजिंग है भाई। फ्लैट ओपन हुई, फ्लैट ओपन होने के बाद जो ये आपको सत्रह हजार की लाइन दिख रही है ना, रीटेस्ट की लाइन हो सकती है और ब्रेकआउट की लाइन हो सकती है। अगर फ्लैट ओपन होकर इसके ऊपर निकल के प्राइस एक्शन इस तरीके का बन रहा है, बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा, सौ पॉइंट का हमारा टारगेट हो जाएगा, हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं, ठीक है।
अगर दोस्तों फ्लैट ओपन हुई, हल्की सी ऊपर गई, इस लाइन के आसपास कोई नेगेटिव कैंडल बना देती है तो उसका हाई स्टॉप लॉस डाल के फिर हमारा सोलह हजार आठ सौ नौ सॉरी सोलह हजार नौ सौ का टारगेट हो जाएगा, हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। अगर दोस्तों गैप अप ओपन होती है तो मैं सेलिंग एरिया को वापस नीचे ले आता हूं। सेलिंग एरिया बन गया भाई ये अब, ठीक है, यही मान लो ये सारा सेलिंग एरिया है, यहाँ पे मार्क कर देते हैं जो कि सत्रह हजार एक सौ इक्कीस सौ के आसपास है। अगर गैप अप ओपन होती है इस रेंज में तो मार्केट डाउन साइड आ सकती है, एक नेगेटिव कैंडल बनते ही उसका हाई स्टॉप लॉस डाल के हम जहां पे आज क्लोजिंग है यहाँ के टारगेट के लिए पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। और अगर दोस्तों गैप अप ओपन होकर सत्रह हजार सौ के एक सौ बीस के ऊपर निकल के प्राइस एक्शन बना रही तो ही हम कॉल साइड प्लानिंग करेंगे। सत्रह हजार दो सौ पहला टारगेट, तीन सौ दूसरा टारगेट, जो कि काफी मुश्किल लग रहा है, ठीक है। अगर दोस्तों गैप डाउन ओपन होती तो क्या करेंगे? देखिए एसजीएक्स निफ्टी तो भाई सोलह हजार आठ सौ के आसपास दिख रही है फिलहाल, तो ये सोलह हज़ार नौ सौ से भी नीचे निकल गई, तो राउंड लेवल पे हम ट्रेड करेंगे। मान लीजिए गैप डाउन ओपन होती है इसके नीचे सोलह हज़ार आठ सौ नब्बे अस्सी इस रेंज के आसपास, तो हम वेट करेंगे कब ये ऊपर आए, या तो इस रेंज में आके एक नेगेटिव कैंडल बना के डाउन साइड यहाँ पे हाई स्टॉप लॉस डाल के पुट साइड प्लानिंग करेंगे, या फिर दोस्तों पहले ही कैंडल नेगेटिव बन जाए और सोलह हज़ार आठ सौ का लेवल डाउन साइड ब्रेक कर दे तो हाई स्टॉप लॉस डाल के और सौ पॉइंट का टारगेट होगा, हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे सोलह हज़ार सात सौ के टारगेट के लिए। अगर सोलह हज़ार नौ सौ के ऊपर ओपन होती है और सोलह हज़ार नौ सौ का लेवल डाउन साइड ब्रेक कर देती है ओपन होने के बाद, तो हम बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के सोलह हज़ार आठ सौ के टारगेट के लिए पुट साइड प्लानिंग करेंगे। राउंड लेवल पे हम ट्रेड करने वाले निफ्टी में, ठीक है। कुछ भी अपडेट पीसीआर वगैरह डाटा अपडेट करना होगा तो मैं आपको TELEGRAM पे अपडेट दे दूंगा। ऑप्शन चेन मैं आपको दिखा देता हूं। निफ्टी के ऑप्शन चेन देखिए सत्रह हज़ार का जो लेवल है मेजर सेलिंग एरिया है भाई, फिलहाल एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बना हुआ है। अगर इस रेंज में जाके आपको एक नेगेटिव कैंडल बन जाती है तो हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे, उसका लो ब्रेक होते ही। जिसने नेगेटिव पॉजिटिव कैंडल वाली स्ट्रेटजी नहीं देखी वो भी आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी। परसों चार पांच दिन पहले ही वीडियो अपलोड किए भाई, कितनी स्ट्रेटजी मैं आपको सिखा चुका हूँ, ज्यादा नहीं है, हालांकि चार पांच तो इतनी भयंकर है कि आपको किसी का कोर्स भी ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है ना, मेरा कोर्स ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है। एडवांस सीखना तभी कोर्स करने आना भाई, कोई फायदा नहीं है वैसे पैसे देने का। हालांकि एक लाख की चीज मैं आपको कोड़ियों के भाव सिखाता हूँ नौ दस हज़ार रुपये में। हाँ, अगर कोई मेरे लिंक से डीमेट अकाउंट ओपन करता है तो उसमें भी एक हज़ार का डिस्काउंट मिल जाता है, और भी बहुत सारे फायदे हैं। कोर्स ज्वाइन करने के बाद स्टूडेंट ग्रुप में भी लाइफ टाइम रहते हैं। तो भाई अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको फेयर्स का, एंजल का लिंक मिल जाएगा, आप मेरे लिंक से डीमेट अकाउंट ओपन कर लीजिए, लाइफ टाइम हमसे जुड़े रहोगे भाई। और कभी कोर्स करने आओगे तो डिस्काउंट भी मिलेगा और स्टूडेंट ग्रुप में भी लाइफ टाइम रहोगे, जहाँ पे मैं एक आध स्टडी एक्स्ट्रा देता रहता हूँ। खैर वो भी पेपर ट्रेड करने के लिए, ठीक है। तो दोस्तों अकाउंट ओपन जरूर करें मेरे लिंक से और मुझे यूजर आईडी जरूर भेज दे ताकि आपका जो सपोर्ट है मुझे याद रहे। बैंक नहीं, ओ चलिए ऑप्शन चैन पे आते हैं। देखिए दोस्तों मैं यहाँ पे कोर्स की एडवर्टाइजमेंट नहीं, कुछ लोग सोचते हैं कि मैं तो कोर्स की ऐड कर रहा हूँ, मैंने स्क्रीनशॉट भी भेजा है TELEGRAM पे, मैं ऐड नहीं कर रहा हूँ, ऑलरेडी सीट फुल रहती है। मैं ये बोलता हूँ हमेशा सभी को, देखिए बिना बात के आपको किसी के कोर्स नहीं ज्वाइन करने चाहिए। पेड ग्रुप कॉल टिप्स के लिए तो भूल कर भी ज्वाइन ना करें भाई।
अगर कोई बंदा आपको फ्री में ऐसी चीजें बता रहा है जिससे कि आप कुछ अर्न कर पा रहे हो, तो उस अर्न किए पैसे से आप एडवांस सीख सकते हो थोड़ा सा आके, उससे हमारा भी काम चलता रहता है। कोर्स भाई कोई छोटी चीज नहीं है, महीना भर बोलना पड़ता है, सीटें खरीदनी पड़ती हैं, इसलिए वो चार्ज लगता है बिल्कुल नॉमिनल सा। और इतनी सारी चीजें आप सीखते हो कि सोच भी नहीं सकते, कुछ लोग तो इतनी एडवांस चीजें पता लगती हैं। खैर वो आप वही बात फिर आ जाती है, मैं ऐड नहीं कर रहा हूं, मैं जस्ट ये बता रहा हूं, पहले आप थोड़े से अर्न कीजिए पैसे स्ट्रेटजी सीख के, उसके बाद आप सोचिए बैठ के, तभी आप जाइए। ऐसे आपको किसी का आंख बंद करके किसी का भी कुछ ज्वाइन नहीं करना चाहिए, क्योंकि इधर भाई बड़ा झोल है शेयर मार्केट में, <laughs> आजकल इस लाइन में बड़ा झोल मचा हुआ है। अगर दोस्तों सपोर्ट देखें निफ्टी में तो 16,900 का सपोर्ट है ऑप्शन चेन के अनुसार, ये लेवल ब्रेक होता है तो 16,800 के टारगेट मिल सकते हैं। गैप डाउन ओपन होती है 16,800 700 के आसपास पॉजिटिव कैंडल बनते ही 100 पॉइंट की रिकवरी भी आ सकती है। ठीक है, 17,000 के ऊपर ही ब्रेकआउट लेवल है भाई, इससे पहले नहीं है 17,100 के टारगेट के लिए। बैंक निफ्टी का देखिए, बैंक निफ्टी उनतालीस हज़ार का लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, अगर ये ब्रेक होता है तो हमको उनतालीस हज़ार आठ सौ, उनतालीस हज़ार छह सौ के भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं पुट साइड। और उनतालीस हज़ार दो सौ का लेवल जो कि मैंने आपको चार्ट में बताया, ये ब्रेक होता है तो फिर हमको उनतालीस हज़ार पाँच सौ के भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं अपसाइड। गैप अप ओपन होती है उनतालीस हज़ार पाँच सौ, उनतालीस हज़ार तीन सौ, चार सौ के आसपास, तो एक नेगेटिव कैंडल बनते हैं, पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं। बाकी मैं आपको TELEGRAM पे अपडेट दे दूंगा अगर मुझे टाइम लगा तो भाई, वहां पे मैं स्टडी भी देता रहता हूं ताकि आपको एक आइडिया मिल जाए कि किस साइड मार्केट जा सकती है। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो और कैसे लगे हमारे buying selling area support resistance और कैसे लगी आपको हमारी एनालिसिस। बाकी सबसे अगर कुछ अलग सीखने को मिल रहा है देसी भाषा में तो भाई साहब एक लाइक और कमेंट कर जरूर कर देना। सबकी कमेंट पढ़ता हूँ, दिल को सुकून मिलता है। और वो हेटर्स पता नहीं भाई आज कहाँ गए, वो जो कल बोल रहे थे कि लॉस हो गया ये हो गया, भाई क्यों लेते हो हमारी स्टडी, आज प्रॉफिट देने तो नहीं आए मुझे, कल लॉस देने आ रहे थे। 16 दिन में एक ऐसे लग जाए पता नहीं भाई, मार्केट में ये हिस्सा है भाई, स्टॉप लॉस पे कभी भी आपको डिमोटिवेट नहीं होना है, देना पड़ता है भाई। ऐसा कोई बिजनेस नहीं है पूरे विश्व में जो 100% आपको प्रॉफिट देता हो हर हमेशा। तो बिजनेस की तरह लीजिए, सीखिए तभी काम कीजिए, कॉल टिप्स के किसी के काम मत कीजिए, ठीक है। और वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप इस चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही साथ में घंटी के निशान को जरूर दबाएं ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। वीडियो को शेयर जरूर करिए ताकि जरूरतमंद लोगों तक ये वीडियो आसानी से पहुंच जाए। आज का वीडियो दोस्तों यहीं तक था। अपना कीमती समय निकाल के वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।